नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। Studio One किस तरह से अपडेट होगा आइए देखते हैं। जैसे ही आपने अपना डिजिटल ऑडियो वर्कस्टेशन ओपन किया, बिल्कुल नीचे जाएंगे बॉटम पे और आप यहां देखेंगे चेक फॉर अपडेट्स, इस पे क्लिक करेंगे और वो बता देगा कि जो इंस्टॉल हो रखा है वो कौन सा वर्जन है और जो करंट नया अपडेट आया है वो कौन सा है। यहाँ लिखा भी है there is a new version available, update now. इस पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं न्यू फाइल डाउनलोड हो रही है। ये जो ऊपर जितनी भी है 8 महीने पहले या जो भी इंस्टॉल हुआ था वो सब भी यहाँ दिख रहा है और जो लेटेस्ट है वो डाउनलोड हो रहा है। तकरीबन 200 एमबी का ये अपडेट है जो बहुत जल्दी हो जाएगा। आपके सामने यूजर अकाउंट कंट्रोल की विंडो आई, आपने कहा yes, next, I agree, next, install, और ये इंस्टॉल हो रहा है। मीनवाइल आप इंस्टाग्राम पे जाके Dev Next Level को फॉलो भी कर सकते हैं। डन, फिनिश पे क्लिक करेंगे। वापस से हम Studio One ओपन करेंगे। जैसे ही ओपन करेंगे इस तरह की एक डायलॉग बॉक्स आएगा जो कह रहा है Studio One 5 reference manual English 5.4.04, ये भी अवेलेबल है। क्या आप इसे अपडेट करना चाहेंगे? जी बिल्कुल। मैनुअल इंस्टॉल हो रहा है और फाइनली आपका Studio One update हो जाएगा। आप बिल्कुल बॉटम पे जाके चेक भी करेंगे तो लिखा है Studio One 5.4.1, जो पहले 5.3 था। तो आप ये लेक्चर किसी भी वक्त किसी भी टाइम देख रहे हैं और हो सकता है आप 5.5 या Studio One 6 या Studio One 7 किसी भी वक्त जब भी ये देख रहे होंगे, इस तरह से ये अपडेट होगा। बहुत ही ईजी, कुछ भी अनइंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट नेक्स्ट करते ही जैसे हम कोई इंस्टॉल करते हैं सॉफ्टवेयर, सबसे आसान अपडेट इस डिजिटल ऑडियो वर्कस्टेशन का है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.